हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका Technical Ankit में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जिसे करके आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन को iOS 15 में कन्वर्ट कर सकते हो ईजिली। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है iOS 15 launcher। तो सिंपली आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ सर्च करना है iOS 15 launcher। तो गाइस सिंपली आपको ये सर्च करना है। तो यहाँ फर्स्ट एप्लीकेशन आएगी, आपको उसे डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो मैं अपनी होम स्क्रीन पे जाऊँगा। तो गाइस जहाँ आपने उस ऐप को डाउनलोड किया होगा आपको उसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ एक ऑप्शन होगा मेक डिफ़ॉल्ट लॉन्चर, आपको उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ ओके पे क्लिक करना है। तो यहाँ दो ऑप्शन होंगे, iOS 15 launcher और क्विक स्टेप। आपको iOS 15 launcher पे क्लिक करना है। तो गाइज जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे जो हमारी होम स्क्रीन है वो बिल्कुल आईफोन की तरह हो जाएगी। आप यहाँ देख सकते हो बिल्कुल iOS 15 की तरह हमारी होम स्क्रीन हो चुकी है। पर गाइज यहाँ हमें बिल्कुल iOS 15 की तरह ज़्यादा फील नहीं आ रहा है। तो और फील लाने के लिए आप क्या कर सकते हो, तो आपको सिंपली अपने प्ले स्टोर पे जाना है और सर्च करना है कंट्रोल सेंटर। तो गाइस सिंपली आपको ये सर्च करना है। तो यहाँ फर्स्ट एप्लीकेशन आएगी, आपको उसे डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो मैं अपनी होम स्क्रीन पे जाऊँगा और जहाँ मैंने उस ऐप को डाउनलोड किया था मैं उसे ओपन कर लूँगा। तो गाइस ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे तो आपसे कुछ परमिशन मांगे, आपको अलाउ कर देना है। तो अलाउ करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन होगा जो कि ऑफ हो रखा है, आपको उसे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको अपनी होम स्क्रीन पे जाना है। तो गाइस होम स्क्रीन पे आने के बाद आपको थोड़ा सा स्वीप करना है और स्लाइड करने के बाद बिल्कुल आईफोन 15 की तरह स्टेटस बार आ चुके हैं। आप यहाँ देख सकते हो, अब बिल्कुल iOS 15 की तरह फील आ रहा है, बिल्कुल iOS की तरह यहाँ स्टेटस बार हमारे आ चुके हैं। तो गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन प्रेस जरूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.